अलवर में दिव्यांग जनों ने आज सही दिसमारक से लेकर जीरा कलेक्टर का रियाले तक रैली निकाली इस रैली में खुद काबिनेट मंत्री टीका राम जूली दिव्यांग की काड़ी के पीछे बैट कर अशोक टौकिस पहुचे जहांपर मंत्री ने सभी दिव्यांग को धन्यवाद दिया तो भी दिव्यांग जनों ने काबिनेट मंत्री ठीका राम जूली का अभार जताया इसके बाद सभी दिव्यांग अशोक टौकिस से एकत्रित होकर जीरा कलेक्टर का रियाले पहुचे जहांपर एडियम वित उत्तमशीं सिखावत ने उनका माला वसा कि सवय कर आज समार्च के द्वारा प्रियो हम सभी दिव्यांग सा gjortि से क्लेक्ट रेट तक नास्ते घास्ते जूमते होए जाएंगे और मंत्री साहब का, बहुर साहब का और असुक गैलो जी का अभर परगट करते हैं मैं असुक, मैं सतिश कुमार चौधरी दिव्यांग जन को लान सहस्तान अध्यक्स राश्तार में जो दिव्यांग जनों के एक स्कुटी योजना है उस योजना में हमारे दिव्यांगों को स्कुटी नहीं मिली, एक तरह से उनको पेर मिल गए, तो हमारे सबी दिव्यांग जन खुस हैं इस योजना को लेगे कि मंत्री जी ने इतनी बड़ी संक्या में हमारे चिले में स्कुटी वितरन करवाई उन निस्पक्च, बिल्कुल मंत्री जी ने ये बिल्कुल भी ये नहीं सोचा कि दिव्यांग को हमें ऐसे करे, बिल्कुल एक नियम अनुसार ये सब को इस्कुटी मिली है तो हमारे सबी दिव्यांगों में एक खुसी की लहर है हमने मिटिंग की तो दिव्यांगों ने बताया कि हम ऐसे ऐसे मंत्री जी का आज हमने स्वागत किया है तो मंत्री जी को हम यह बताना चाहते हैं कि हम दिव्यांग आपकी योजनाओं से कितना कुछ है आपने एक योजना और चलाई है दिव्यांग विवा की दबंते योजना जिसमें 5 लाग हम दिव्यांगों को मिलेगा विवा पे तो यह योजना पूरे विस्व में नहीं है तो इस योजना का हम स्वागत करते हैं और पूरे मैं करम भारत में इतनी इसकुटिया किसी सरकार नहीं वाठी तो मैं चाहता हूं कि राष्टा पेर देने का कारे करें सरकार क्योंकि हमारा इससे रोजगार भी भढ़ेगा समाज में इज़त भी बढ़ेगी तो हमें चाहते हैं कि सरकार ने टीका राम जूली जी ने जो इसकुटियोजना की पहल किये और वह वह भी दिवांग एवं जनकाल्यान संस्थान से